नमस्कार और आप देख रहे हैं पलपल और इस तमें के एक ब्रेकिंग न्यूज फरीदाबद में गुरुवार को सुबह कॉंग्रेस के परदेश प्रवक्ता विकास चोधरी की गोली मार कर हात्या कर दी गई दो हमलावरों ने विकास को जिम्स के बाहर आठ से दस गोली मारी वार्दात को अंजाम देने के बाहर कार से हमलावर भाग गए इस पूरी घटना का एक CCTV केमरे में पूटेश सामने आया है जिसमें साफ नजर आ रहा है कि जिम्स के बाहर कार से उतरते ही हमलावरों ने विका कर दिया गया वहीं विकास चोधरी को परदेश कॉंग्रेश अध्यक्स का बिलकुल करीबी माने जाता है कई सालों से सक्रिय विकास राजनीती में तेजी से आगे बढ़ रहे थे वहाँ पर इसी दोरान कई उनके दुश्मन बन गए इसी दोरान उन्हें भी इस बात का अंद तबर ने कहा है कि परदेश में जंगल राज कायम हो चुका है बदमासों में किसी भी तरह की कानून का कोई खोप नहीं रहा कल भी इसी तरह से एक घटना हुई थी जिसमें छेड़ खानी का गिरोध करने पर एक महिला को चाकू मार कर हत्या कर दी गई थी इस वारतात के ब प्रभू सिरी चोधरी की आत्मा को शांती दे और परिवार को आगात शेहनी की शक्ति दे ये राहुल गांधी ने ट्वेट किया है आपको बताते कि घटना की सूचना मिलने पर अपराग जान साखा सेट्र आर्थाना पुलिस और डी सीपी क्राहिम ने मोका का मौइना किय बीजीपी राजेस कुमार ने बताया की बदमासो की संख्या तीन से चार हो सकती है। कर सकती है आप देखरें पलपल फारीदाबाद से विशेस रिपोर्ट कर सकता है झाले इनके धन। कर दो जो कर दो देखरें विशेस रिपोंगा है जो भुझ अको बादाश